अपने बिजनेस से चीप क्लाइंट्स को निकाल दो और रिच क्लाइंट्स की तादाद को बढ़ाओ। अरे ये चीप क्लाइंट्स होते क्या है, ये रिच क्लाइंट्स कैसे मिलते हैं? बहुत सारे डाउट्स आपके दिमाग में घूम रहे होंगे कि ये कॉन्सेप्ट तो मैंने पहली बार सुना है, अगर सुना भी है तो इसको कैसे इंप्लीमेंट करें। दोस्तों आखिर तक मेरे साथ में बने रहिए, मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको अपने बिजनेस को एक्सपांड करना है, आपको ग्रोथ में लाना है, डेवलप करना है, तो आपको अपने बिजनेस में से चीप क्लाइंट्स को निकालना पड़ेगा या चीप क्लाइंट्स को कन्वर्ट करना पड़ेगा रिच क्लाइंट्स में। और ये कैसे करते हैं, उसका प्रोसेस क्या है, उनको हम कैसे पहचानेंगे, पूरे वीडियो में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा दोस्तों। और अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट में गॉड ब्लेस you जरूर लिखना, क्योंकि ये वीडियो मैं आपकी दुआओं के लिए बनाता हूं। तो शुरू करते हैं विद पॉजिटिव एनर्जी। दोस्तों ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको अपना कुछ एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। जब पहली बार मैं दुबई एयरपोर्ट पर उतरा, मेरे एक दोस्त मुझे लेने आए थे अपनी कार में और रात के कुछ एक या डेढ़ बजे हुए थे। हम उनके कार में बैठे और चलते जा रहे थे और एक सिग्नल लगा तो उनकी कार खड़ी हो गई। अब मैं उनको देखने लगा कि भाई कार तो खड़ी हो गई है, आप चलिए। तो कहते नहीं सिग्नल है। फिर सिग्नल हटा तो हम चले। मैं बोला अरे वाह अच्छी बात है, रात को एक डेढ़ बजे भी लोग फॉलो कर रहे हैं इसको। फिर हम सुबह उठे और वॉकिंग के लिए चलने लगे। बाहर निकले तो देखा कि लोग जेब्रा क्रॉसिंग से क्रॉस कर रहे हैं, बसेस में लोग चढ़ रहे हैं तो लाइन लगा के चढ़ रहे हैं। Everything was systemized, everything was perfect. मैं बोला अरे वाह बहुत अच्छी जगह है यार, इतनी अच्छी जगह है। तो मैंने मेरे दोस्त को पूछा कि यार ये तो वही सारे लोग हैं जो हमारे इंडिया में रहते हैं, पाकिस्तान में रहते हैं, बांग्लादेश में रहते हैं, यही लोग हैं सारे दुबई में, लेकिन ये इतने रूल्स को क्यों फॉलो करते हैं? तो उसने मुझे एक बात बताई थी, जो बात मैं अपने हर बिजनेसमैन को बताने की कोशिश करता हूं कि दोस्त ये लोग सिस्टम में है, अगर इन्होंने सिस्टम को तोड़ा तो इनको फाइन लगाया जाता है। कल रात को मैं तुझे गाड़ी से लेके आ रहा था, अगर मैंने गाड़ी वहां सिग्नल पे रुका ही नहीं होती और निकल गया होता तो मुझे हैवी फाइन आता। उस फाइन के डर से मैंने सिग्नल को नहीं तोड़ा, यही उसने मुझे बताया। और अगर आप जेब्रा क्रॉसिंग से क्रॉस नहीं करते हो तो आपको ह्यूज फाइन लगेगा। तो मैं समझ गया कि यस, ये कंट्री क्यों इतनी डेवलप्ड है, इसके पीछे का रीजन है कि ये लोग सिस्टमैटिक है, ये लोग बहुत ही सिस्टम में चलने वाले लोग हैं। क्योंकि आपको फिजिकल लॉस आप भूल जाते हो लेकिन फाइनेंशियल लॉस कभी नहीं भूलते हो। तो ये जो मैंने आपके साथ में एक्सपीरियंस शेयर किया ना दोस्तों, ये एक्सपीरियंस हमारे वीडियो से कैसे रिलेटेड है मैं आपको बताना चाहूंगा, क्योंकि आपको भी ऐसे ही अपने बिजनेस को सिस्टम में लाना पड़ेगा। बिजनेस खराब क्यों होता है? क्योंकि हम चीप customers के पीछे भागते हैं और हम रिच क्लाइंट्स के पीछे नहीं जाते। जब हम रिच क्लाइंट्स के पीछे नहीं जाते हैं तो हमारा बिजनेस डूबने लगता है। अब हम जानेंगे कि चीप क्लाइंट्स चीप क्लाइंट जो Irfan Kawchali कर रहा है वो चीप क्लाइंट्स होते कौन है। दोस्तों हर बिजनेस में साठ परसेंट चीप क्लाइंट्स होते हैं और चालीस परसेंट रिच क्लाइंट्स होते हैं। ये चीप क्लाइंट्स को पहचानना बहुत ही आसान है। आपको कुछ इन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा तो आपको पता चलेगा कि ये चीप क्लाइंट है और ये रिच क्लाइंट है। ये जो चीप क्लाइंट्स होते हैं ना दोस्तों, इनकी एक कैटेगरी है। जैसे ये आपसे सबसे पहले उधार मांगते हैं, हाँ दोस्तों, मैं आप सभी लोगों को बताना चाहूंगा कि थोड़ी खाओ लेकिन खुशी की खाओ, यानी जब आप सोने के लिए जाओ ना तो आराम से नींद आनी चाहिए। बहुत से लोग बड़ा बिजनेस करते हैं लेकिन उधार में करते हैं। दोस्तों उधार में बहुत कम बिजनेस करना चाहिए, उसी के साथ करना चाहिए जो आपको लगता है कि यार ये मुझे पैसा देगा या मैं इसको जानता हूं या इसकी क्रेडिबिलिटी मुझे पता है। अदरवाइज उधार जो है ये चीप क्लाइंट्स आपके साथ में ये आदत डालते हैं आपको। बिजनेस तो बड़ा दिखता है लेकिन एंड ऑफ the day जब वसूली की बारी आती है तो ये लोग आपको पहचानने से तक इनकार कर देते हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों पता है, इस प्रजाति की सबसे पहले की उधार में आपसे माल मांगते हैं, दूसरा आपसे हैवी डिस्काउंट मांगते हैं, तीसरा आपसे ऑफर्स मांगते हैं, चौथा और सबसे डेंजरस चीज, यही वो लोग होते हैं जो आपसे माल खरीदते हैं, उधारी में माल खरीदते हैं, आपको पैसा नहीं देते और आपकी नेगेटिविटी सबसे ज्यादा करते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आपने उनसे पैसे मांगने के लिए गए तो वो आपको बदनाम करते हैं कि आपका प्रोडक्ट अच्छा नहीं था, आपकी सर्विस अच्छी नहीं थी, इसलिए मैं आपको पैसा नहीं देना चाहता हूं। दोस्तों यही होते हैं वो चीप क्लाइंट्स जो आपके बिजनेस को डिटोराइट करते हैं, जो आपके बिजनेस को खराब करते हैं। अब सवाल आता है, या तो आपके पास में दो ऑप्शन है, आपको थोड़ा बिजनेस करना है लेकिन बहुत ही सिस्टमाइज बिजनेस करना है। जैसे मैंने आपको दुबई का एग्जांपल दिया कि आपको भी अपने धंधे को सिस्टम में लाना पड़ेगा और ये बड़ा मुश्किल है क्योंकि जो स्टार्टअप कर रहा है तो उसके लिए बड़ा आसान है कि इस वीडियो को फॉलो करे और वो चीप क्लाइंट्स को अपने से दूर रखे और जो रिच क्लाइंट्स है उनको अपने पास में बुलाए। तो जो स्टार्टअप है उनके लिए आसान है, लेकिन जिनका ऑलरेडी बिजनेस है, जिन्होंने अपने सिस्टम को खराब रख किया हुआ है, उनको स्लोली स्लोली क्या करना पड़ेगा, अपने चीप क्लाइंट्स को या तो अपने बिजनेस से निकाल देना पड़ेगा या उनको सुधारना पड़ेगा कि भाई सुधर जा, अगर तुझसे मेरे तुझको मेरे से बिजनेस करना है तो तुझे रिच थिंकिंग रखनी पड़ेगी, तुझे बहुत अच्छे तरीके से मेरे पास में आना पड़ेगा, उधार माल नहीं मिलेगा, डिस्काउंट ऑफर जो मैं आपको दूंगा वही मिलेगा, उससे एक्स्ट्रा मत उम्मीद करना। जब आप ये आदत लगाते हो दोस्तों तो वो आपसे नहीं मांगता है। फॉर एग्जाम्पल, आपसे कोई सामान खरीदने आता है, सौ रुपए का सामान है, आपको पता है मेरा चालीस रुपए का मार्जिन है, आप सौ रुपया बोलते हो, वो आपको नीचे गिराने की कोशिश करता है। आपको पता होना चाहिए कि मैं अस्सी रुपए से नीचे जा ही नहीं सकता, ठीक है, कितना भी मेरा क्लोजेस्ट क्यों ना हो, आपको वो कोशिश करता है। आप सोचते चलो पांच रुपए तो प्रॉफिट हो रहा है, दस रुपए तो प्रॉफिट हो रहा है। दोस्तों ये आप आदत लगाते हो चीप क्लाइंट्स को क्रिएट करने के लिए। तो आपको क्या करना है, आपको वहीं पर रोक देना है, नहीं भाई इससे नीचे नहीं जा सकता मैं, it is not possible. कोई ऑफर है क्या, जो आपने ऑफर लगाया वही ऑफर दो, ऑफर पे ऑफर मत दो। जब आप ऑफर पे ऑफर देते हो तो किसी पिक्चर में मैंने सुना था वो चड्डी पे गड्डी ऑफर, ऐसे भी लोग करते हैं, ऐसे भी लोग बिजनेस में करते हैं और हम जिम्मेदार होते हैं दोस्तों चीप क्लाइंट्स को रेडी करने के लिए। कोई क्लाइंट चीप नहीं होता दोस्त, लेकिन जब वो तेरे दुकान पे आता है, वो तेरी मेंटालिटी को देखता है, वो तुझे देखता है, तेरा बिजनेस करने का तरीका देखता है, तो वो चीप बन जाता है। तो आपको क्या करना है दोस्तों पता है, आपको अपने आप को रिच रखना है ताकि रिच क्लाइंट्स आपके पास आए और वो चीप ना बने, रिच ही बने रहे। अब कौन से ऐसे क्लाइंट्स है जो रिच क्लाइंट्स होते हैं दोस्तों, आपको क्या करना है, वो सिक्सटी परसेंट जो चीप क्लाइंट्स है उनको कोशिश करना है रिच में कन्वर्ट करने के लिए, या वो चालीस परसेंट क्लाइंट्स है उनके ऊपर बहुत अच्छे तरीके से बिजनेस करना है, यानी उनको अच्छी क्वालिटी का माल देना, अच्छी प्राइसिंग चार्ज करना उनसे, अच्छा प्रॉफिट कमाना, ताकि वो बंदा उसको चाहिए कि मुझे अच्छा माल मिले, भले दो पैसा मैं ज्यादा दूं, जो सर्विस है या गुड्स है वो उनको अच्छी क्वालिटी का मिले, अच्छी चीज का मिले और वो आपके साथ में हमेशा क्या रहे, बंधे हुए रहे। दोस्तों तो ये आपको ध्यान देना बहुत जरूरी है कि जो भी आपका क्लाइंट होगा, जो रिच होगा, उसको आपको एक अच्छी क्वालिटी देनी है। जब आप उसको एक अच्छी क्वालिटी दोगे तो वो आपके साथ में हमेशा क्या रहेगा, टिका हुआ रहेगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, चीप क्लाइंट्स को बाहर निकालना है, या चीप क्लाइंट्स को आपको रिच बनाना है, या रिच क्लाइंट्स को टारगेट करना है। मैं इतने ही ऑडियंस को टारगेट करूंगा, इतने में ही बेचूंगा और खुशी से घर जाके आराम से सोऊंगा, ना कि चीप क्लाइंट्स को अपने गले में अटका के मैं टेंशन के साथ में अपनी जिंदगी जीऊंगा। दोस्तों सेल्स मींस फिगर नहीं, सेल्स आपका फ्यूचर है, सेल्स आपके बिजनेस को सर्वाइवल करने वाला है। तो आपको ऐसे रिलेशनशिप क्रिएट करने पड़ेंगे, ऐसे रिच क्लाइंट्स आपको क्रिएट करने पड़ेंगे जो आपके धंधे को दिन दूनी रात चौगनी तरक्की दे सके। इसलिए आपको दोस्तों सेल्स बड़े अच्छे तरीके से करना है। और बहुत से लोगों को बहुत सी दिक्कत आती है कि sir this is my problem. अगर आपको लगता है कि आपके धंधे में कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा इंडिविजुअली आपके कमेंट्स का रिप्लाई देने के लिए कि किस तरह से आप अपने सेल्स को और रिच और अमीर बना सकते हो। दोस्तों इसके लिए मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है स्पैनको की, सेल्स ट्रेनिंग की, बहुत बेहतरीन वीडियोस मैंने आप लोगों के लिए बनाए, आप वहां जाके वो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और सेल्स के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हो। दोस्तों मेरा ये प्लेटफॉर्म है, इसके जरिए मुझे एक ही कोशिश करनी है कि जो भी एंटरप्रेन्योर्स है वो जो चैलेंजेस फेस कर रहे हैं वो अपने चैलेंजेस से ओवरकम करे और अपने बिजनेस को बड़ी हाइट पे लेके जाए। मेरा नाम Irfan Kawchali है, मैं business coach, sales and international motivational speaker और आप लोगों का दोस्त। दोस्तों मेरा काम तो हो गया, जो मेरे पास नॉलेज था मैंने कोशिश की कि आप लोगों तक मैं पहुंचाऊं। अब आपकी जिम्मेदारी है कि इस नॉलेज को आगे बढ़ाएं। आप अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर कर सकते हो दोस्तों, और मुझे प्यारे प्यारे से कमेंट दीजिए। अगर ये वीडियो पसंद आया तो ही लाइक कीजिए, कमेंट में भी ज्यादा नहीं मांगता हूं दोस्त, गॉड ब्लेस you लिख दीजिए, मेरा काम हो जाएगा। और इसे शेयर कीजिए। अगर आपने मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं कीजिए तो प्लीज मेरा चैनल SUBSCRIBE कीजिए। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए Irfan Kawchali के साथ में। Thank you so much.